आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ तो Basically मैं अगर आपको एक बात बताओं बस्टो तो जो हमारे भारत के सभीधान के जो उपबंध है वो कुल मिलाकर के चार देशों के सभीधान से बनाए गए है ठीक है? ये चार देश जो है ये कौन-कौन तो अलग-अलग जो संचोधन है या तत्व है ये अलग-अलग देशों के लिये गए है जिसे कि सबसे हम पहले हम लोग बात करें समगधान शंचोधन की ये है हमारे पास में समभीधान जो हमारे देश का समगधान संचोधन है ठीक है, बिटा ये किस से लिया गया है? ये लिया गया है दक्षणी अफ्रीका के से ना किसे दक्षणी अफ्रीका के से ठीके बिटा ये दक्षणी अफ्रीका के समीधान से जो है ये भारत के समीधान का ये वाला उपबंद जो है ये लिया गया है यानि कि हमारे पास में एके साथ में जो आ जाएगा वो क्या आ जा जाँगा और जो निदेश है बाला है हमारे पासने डिदेशत तत्वर है ये किसे ये यह लिया गया है आयर्लेंज और जो कि हमारे पास यहां पर यह दिया कैंना आयर्लेंज मतलब किया यह ऐरिश गसा इसके लिए comentarios पास में जो दी है lot बी के साथ में आ जाएगा चार यानि कि इसके साथ में बी के साथ में हमारा चार आ गया ठीक है और जो यह हमारे पास में है जानते देखिएगा यह आपात कालिन उपबंद जो होते हैं यह हमारे पास में जो आपात अधिकार जो होता है राष्ट पती का ये तो ये हो गया भी ये हो गया C वाला जो है ये दिया गया है आपात कालीन उपबंद जो होता है हमारे पास में आपात कालीन उपबंद ये कहां से लिया गया है बिटा ये लिया गया है जर्मनी के समिधान कहां से जर्मनी के सभिधान तो यहाँ पर जो इसके साथ में आ जयागा C के साथ में यह C के साथ में वो आ जयागा E ठीक है वेटा और जो सबसे last में हमारे पास में D वहाँ पर बोला गया है किसका संग-राज्य संबन्द जो है संग-राज्य-संबन यह कहां से लिया गया है यह लिया गया है बिटा कनाडा का जो सभी दान ठीक है तो यहांगे जो ड के साथ में आ जाएगा वो आ जाएगा दो ठीक है तो यहांपर एक के साथ में तीन बी के साथ चार यहांगे तीन चार एक दो 3, 4, 1, 2 कहीं है क्या 3, 1, 4, 2 है ये तो 3, 4, 1, 2 ये बह हमारा सही है Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज जी डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400-400-400 पर